नमस्कार में आपके साथ सुधा शाओ और आप देख रहे हैं HBN News कोरोना वाइरस की बीच एक अच्छी खबर जी हाँ आपको बता दे विजयनेगर तहसिल का एक मरीज ठीक होकर वापस घर लोटा है और जिसके बाद गाओवाले ने उनका जोड़दार स्वागत दिया है देखिए इस रिपोर्ट नमस्कार में हूँ सुध कुमार आप देख रहे हुए HBN News चनल अब बात करते हैं कि साबर गठा जिल्ले के अंदर विजयनेगर तहसिल का जो पहला मरीज जो कोरोना का पोज़ेड़ का पहला मरीज दा था वो आज स्वस्थ होकर वापस अपने गर लोटे है वो आपको साय तस्वीर में दिखा दे होगी यह जो एम्बूलेस है उसको लेकर यहां आप पहुचिए है अपने वतन पर आगे हम बात करने की कोशिश करेंगे बरत पट्रिया और पर सदाम हमारे साथ जूड़ चुके है जो विजयनेगर तहसिल का जो पहला कोरोना पोज़ेड़ का केस था वो सायद कुएट से आया था चलो हम उसको बात करने की कोशिश सेंगे सर आपको जो अभी अभी जो लोग कोरोना में पोज़ेटिव में है उनके लिए आप कुछ कहना चाहते है कि इसको डरने की जरूरत है या क्या है कोरोना पोजेटिव से कुई डरने की बात नहीं है कोरोणा पोजेटिव जैसा सरकार हमको जैसा treatment देती है वो treatment हम regular लेते है तो उससे हमको कोई इतना tension लेने की और लोगों की बातों में आखे गबराने की कोई जरूरत नहीं यह सिंपल ही दवा होती है जैसे की गरम पानी वो लोग हमेरी जैसे ट्रीटमेंट करते थे वो ट्रीटमेंट रेगूलर करने से हमको कोई भी दिकत नहीं मोड़ा सारवजयनिक होस्पिडिल से हमको बहुत सारा रिस्पोंस मिला हम कुएच से आ गए और हमने हमारा ट्रीटमे में पहुच गे सुरक्सित हो गए और आपको वहां जहां आइसुलेशन में रखा गया ता वहां को किस प्रकार के सुईदा मिल रही है सभी प्रकार की हमको सुबह लेके आए हमदाबाद एरपोर्ट से हम जब उत्रे तो हमको औरवली मोडा सामें लेके गए उधर हमको त्रीटमेंट चालो गया उसके बद हमको स्पेशिल केस में वगर ऑइसुलेशन में डाला गया और हमेरे दो साथी बंदे थे वो और हमको जैसे कि वहां ट्रीटमेंट में उस ट्रीटमेंट में तर्श हम बिलकुल खूस है और उन लोगों का स्टाप नर्ष डॉक्टर आखरी सवाल मेरा है कि जो लोग मरीज अभी भी होस्पिटल में है इसलेट में उनके बारे में कुछ कहें कि वो जो डर ना जाए नहीं वो जो हम मेरे साथ जो 15 लोग थे जो आइसोलेशन में उनको इतना कोई माइंड पे इतना वो नहीं है कि जैसे वो कोरोना पोजेटिव ह पस उनको ट्रीटमेंट मिल रही है वो ट्रीटमेंट के हिसाब से चल रहे है वो भी कल सहथ 5-7 लोग कल उनको फिर छोड़ देंगे उनको नेगेटिव होगे उनका टाइम कल कतम होगा चौदा दिन फिर उनको बेजेंगे अपने वतन ओके जी ठीक है ठीक है आपको बहुत सुग्ड़ बहुत आप